गुड आफ्टरनून एबरिबन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रतियोगी प्रिक्साओं में पुछे गए प्रसनों की तो यहां पर लेका है एचेस प्री एक्जाम हैल्ड ओन फॉर सेप्टेमबर 2011 तो 2011 का जो एचेस का एक्जाम होता प्रिलिम्नरी तो उसमें जो भ भी नदी की सहायक नदी तो ऐसे ही आपको जबो सभी नदियों के जो भी सहायक नदी है उनका भी पता होने जैसे कि यमुना की जो सहायक नदी है वो है गिरी टॉंस पबर आंध्रा जैसके ब्यास नदी की जो सहायक नदी है वो है बनेर बान गंगा लूनी पार्वती में मिलती है तो चाव की जो साहिक नदी है वो गे चंद्रा और भागा नदी अगर हम रावी नदी की बात करें तो रावी की में जो भंदल तंतकीरी छत्राणी स्थूल और साल और यहां पे सियुल धारा भी जो किसकी है रावी नदी की ये साहिक नदी है अगर हम बात करें के प्राची नाम की तो प्राची नाम जब वो चिनाब का क्या है चिनाब का जो बैदिक नाम है वो है असकिनी चिनाब का जो बैदिक नाम है वो असकिनी है याद रखे और यमुना का जो प्राची नाम है पुराना नाम वो कालंदी है तो यमुना का जो प्राची नाम है वो क और संस्कृत नाम जो इसका बिपासा है एक और नदी बच गई हमारी सत्रूज तो इसको भी आप याद रखें तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा रावी बच्त नाम जो सही और सही हमाले नकसेतर के बारे में लेका है ऐसी कोशिन जो दूह्र में प्यवस्तेटी कीजिए ऐसे कोशिशन जो वो सारी जो वो एच्छेस एक्जाम में पूछ जाते हैं तो यह वो रहाएक लेकों को जिन्नोंने हमालेक सेतर के बारे में लिखा है तो इसको करम में जो बेवस्तित करना है तो सबसे पहले है टॉल्मी फिर है चंदर गोमिन फिर है पानिनी और बरहा मिहिर। तो इसकी नंबर फो देखे हैं डोट्रा कवार किस नदी गाटी में स्थित है तो एय है तो तॉन्स नदी गाटी में कि टॉंस टॉंस लिका है और आपको बता नोगी है सत्रु जो बो कहां से निकलती है। जीनाप जब वो चंदरा और भागा जब मिलते हैं तब वो यह बनती है रहस्वेटि में और व小 cities कहां से निकलती है और दिख भूरतां के दर्बत सहिंपने स 후 इसको भी आप या दैखे तो डोटराड के बार रादा हॉ—— कोश्ची नमबर 5 देखे, कांगडा जिले का जौला मुखी मंदिर किस बस्तु सैली में है, तो कांगडा जिले का जौला मुखी मंदिर है, वो जो बो गुम्बत सैली में बना हुआ, तो यह जो बो गुम्बत सैली मतलब कि डाउन्ट सैली, तो यह जो बो गुम्बत सैली में सच्चा ही जाने के लिए आया था कि यहां पर जो यह क्यों जल रही है तुम आने ताओ के ऐसा मानने जाता है कि जो वह सथी की जो जीवकिरी थी और 1813 याद रखें यहां पर स्वरण जल का गुंबद भी बनाया था इसको भी आप याद रख सकते हैं आपको पता उन्चे का काड़ करके बनाए गया है बैजनात मंदिर है तो इनको भी आप याद रखिए नेक्स कोशिन जो की काफी अच्छा कोशिन है इसने पुचाए कि सूरज दाल जिल जो वह मांचा पदेश के किस चीले में तो सूरज दाल जिसमें ताल लगा हो बो जो बो कहां पर होगी जो बनाए गया है तो बहुत जो वहां पर होगी जो किनारे आपको मिल जाएगी इसके नबाई जो लगबगा 14-15 किलमेटर तो होगी और ब्यास नदी पर बनी होई है याद रखिए तिक सबसे चोटी अगर हम बात करें और भी मानम निरमित जील लगी तो पॉंग जील और अगर हम बात करें प्रक्रिति मπαी जो प्रक्रिती से नृट पहले से बनिवेए जिनके बारे में कुछ मतहिक हैं लेकिन भोhu पहले से मौजूद है प्रक्रिती की देन है तो हम प्रासर जील है जैसे की औरे आइस की कौन रिकाल पास एक तो प्रासर जील है, मंडी में एक तो प्रासर जील है, अचा दो हमारे पास एक कैसी जील है, अचा प्रासर जील जो वो सबसे चोटी जो वो हमारे पास प्राक्रितिक जील है, प्राक्रितिक जील है, अगर हम सबसे बड़ी बात करें, तो वो जो वो कौन सी है, वो जो वो सीर मोर में रेणुका जील है मंडी में जो वो कौन-कौन सी जील है और एक तो रिवाल सी जील है आपको पताऊगा एक कुमारबा जील भी है कुलू में कौन-कौन सी है कुलू में जो वो कुलू में एक तो पारबती नदी का जहां से निकलती है, वहां पे है मंतलाई जील, एक भ्रीगो जील भी कुल में एक दसहर जील भी है, और एक जो वो स्रियूल जील भी है, एक सिरोल सर जील भी है, लाउस्विती में सुरज ताल जील होगी, चंदर ताल जील होगी, सिम्बला में जो हो जील है और शीरमार में जबो रेंडुका जील है जो की बहुत बार जो को शीर मनता है और किनौओर में कौन से है रेंडुका जील होना पड़ा जिससे उसके पिता जग जमदगनी की आग्या पर पालन करते हो तो ऐसा किया जमदगनी जामलु देवता के रुप में भी जाने जाती है तो इसको भी आप याद रखें नेक्स कोशिन पर जाते हैं नेक्स कोशिन है यहां पे कौन सी परबत स्रिंखला अच्छा एक और चोटी है हमारी जैसे सीला कीनोर जीले के सबसे उंची चोटी है तो जासकर परबत स्रिंखला आप याद रेके जाकधार के बारे में भी पूछा जाता है छीन है जो वो पहले भी जो वो DTS में कई सारे exam ऐसे हैं जो DTS में पूछा जाएज हुए PGT, PGT, English में या Supervisor exam में या कई सारे पटवारी exam में पी पैट वोगे टेट, काई सारे exam में यो पूछा जाएज है तो जैसे जाकतार जो वो किस जिले में तो यह हमिरपुर में है, सिवालिक पहाडियों की अधिक्तम उन्चाई कितने हैं, यह भी बुच्छा जा चुका है, तो यह जो वो लगवगा 1500 मीटर है, तो इसको भी आप याद रखे, और इमाले परवत की जो निचली पहाडिया होत किस जिले में हैं, चली आगली को सिन पहरनते हैं, इसको सिन का जो आशर है भो चूड चांदनी हो जाएगा, इसको ने गुलेयाशत किस था पना की थी, हरी चंधनी, हरी चंदनी की थे, आर जैसे आपको पता होगा कि मंडि जीले में दो रियास थे थी पहले, मंडि और, श सुकेत जो आजकल सुन्दनगर है कि मंडी की जो अच्छा मंडी नहीं सुकेत जो रियासत थी ठीक है पहले सुकेत थी उसकी स्थापना की थी बीर से अलग जो मंडी रियासत होगी बाद में ठीक है ठीक है आगे देखते हैं क्या लिका है अचा इसका जो सही अंसर है गुले रियासत के बाद कर रहा है तो यह हरी चंदने की थी नेक्स कोशी नमर नाइन चमबा के किस राजा ने औरंग जेब के उस आदेश को ठुकरा दिया था जिसमें उससे अपने राज्ये में स्थित हिं ने जो ठुकरा दिया था तो चंदने के कुछ राजाओं के बारे में आपको बताता हूँ जैसे की मेर वर्मन होगे मेर वर्मन ने जो वो चंदने के ती चंदने के ती 550 जीरो इसथी में है और यदे कि चंबा सहर की!? चंबा सहर के नाम पर रखा और साहिल बर्बन तントती के लिए जिसने माने बात कि चंबा सहर की चंबा पर जब वो सूरे बंसी राजा थे, सूरे बंसी मतलब जो अहुद्या से आया था, ठीक है, जैसे राम थे, वो भी सूरे बंसी राजा थे, ठीक है, तो next बात करते हैं, तो यहाँ पे इस कांसर हो जाएगा, कि किस ने जब वो यह ठुकराया था, तो चतर सिंग थे, कोशी नंबर नाइन देखते हैं, सॉरी, कोशी नंबर टैन देखते हैं, कोशी नंबर नाइन तो हो गया, कोशी नंबर टैन में देखे क्या लिखा है, कोशी नंबर टैन में लिखा है, हमाच अब देश के किनौर जिले की किस ग्राम पंचायत ने दिसंबर दो जादस, क्योंकि यह पु तो किन और जिले के किस ग्राम पंचायत में ऐसा हुआ था तो ए वह था कामरू में तो याद रखिए इसको भी एक करंट अफेर है जो कि करंट अफेर तो नहीं रहा आप तेक है कोशिन नमर 11 उहल जल्ब विद्योत परिजनल जो वो मंचप देश के किस जिले में है तो ए जो मंडी में है कोशिन नमबर 12 लिए जन गर्णा के अनुसर इसमाजबूदेश अच्छा जन गर्णा जो को तो तो बनी जाते हैं हर एक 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 अग्साम में तो याद रखिए मंचबदेश के किस चिले में लिंगान पात सबसे अधिक है तो सबसे अधिक जो लिंगान पाथ ह सबसे अधिक की बात कर रहा है कोश्ची नमबर 12 का जो सही अंसर है बहुत जाएगा चमबा अच्छा स्वारी लिंगन पाथ तो कहां पर है सबसे ज्यादा यहां पर साइद एक कोश्ची में थोड़ी सी गड़ पढ़ है यहां पर लिगा है कि जिने में लिंगन पाथ सबसे जादा है अमीरपुर में जोब जनसंग के अगनतों भी जाद है साकसर्था भी सबसे ज्याद है तीन चीज़े यादर के जन संग चार जीरॉ आद रहें और साकसर्था जान पाथ जाएं पूइढ भाएं गयान पाथ जतना है 406 ऑर शाख सता जो बहूँ 90 रखनो 90% 89.01 ठीक है तो ऐसे आप याद रखे और चमबा का जो वो कम है चमबा का साइथ लिंगन पात जो वो कितना है चमबा का है 989 जो अप याद रखे जो आप याद रखे नेक्स कोषिन पे चलते है neXT कोषिन है question no. 13 माचब देश में स्वरण जैंती ग्राम स्वर रोजगार योजना जो किस बरस प्रारम बक्की गई तो इसका आंसर हो जागा 1999 से 2000 तक कोशी नमबर 14 देखिए इमाचब देश सरकार की जो वो मुख्य मंत्री बाल उधार योजना जो कि स्रेणी से सबंदीत बच्चों तक सीमित है देखिए यह कोशीन ऐसे है जो कि 2011 में तो पुछे गए थे या मतलब कि यहां पर 2011 में पुछे गए तो फोर सेप्टेंबर को जो फोर सेजान वह था तो उसमें उस टाइम के जो भी करंट फेर हैं वह जो यहां पर पुछे गए है लेकिन अब जो एक्जाम होगा जैसे यह कोई भी अद्रा एकसाम होगे उसमें जो वह 1-2 साल पिछले अभी के जो करंट फेर है वह पूछे जाएंगे ना कि पिछले किस रेणी से सबंदी बच्चों तक सिमित है तो यह BPL परिवारों के लिए था कोशी नमबर 15 देखिए मुगल समराथ अकबर ने जागीर के रूप में कांगडा किसे बर्धान किया गए था तो यह जो मुगल समराथ अकबर ने किसको दिया होगा बिरबल को दिया होगा ठीक वो 1626 में कांगडा की लोगों जो अपने दिन किया था उसका कमांडर कौन था तो उसका कमांडर था नवाब अली खान नवाब अली खान कोशी नमबर 17 देखिए आज का लास्ट कोशीन यहां पर लिखा है सिमला हिल स्टेटस की सासको के सासको और प्रजामंडल के प्रतिन प्रतिनिदियों की जनवरी 1948 में सोलन में हुई पैठक में अध्यक्स कौन थे दुर्गा सिंग के एक और कोशीन यहां पर दिखाए दे रहा है तकिनिक से आप्सन नहीं है साइद इमाजब देश बिदान सभा में 1950 के दसक में जो मुख्य बिरोधी दल था यहां पर तो बो क्या चाहँ जा वैंना साइव में घश रहां ट्रमाला को पेसे में जुछ साइब वीच किनियों के लयाज एक्षानामानने की कि आनी से लोगा स react का तेमानों।